Hello everyone, this is ninth lecture on GST, यानी GST पर यह नौवां लेक्चर है। इस नौवें लेक्चर में हम GSTN के बारे में पढ़ेंगे, यानी goods and service tax network. GSTN क्या है, GSTN के क्या कार्य हैं, GSTN क्यों बनाया गया, GSTN की GST में क्या भूमिका है। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं व्हाट इज़ GSTN, यानी GSTN क्या है। माल एवं सेवा कर नेटवर्क इसको बोलेंगे हिंदी में, और इंग्लिश में goods and service tax network. GSTN has been registered under section 25 of companies act 1956, यानी कि कंपनी एक्ट 1956 की धारा 25 के अंतर्गत इसका रजिस्ट्रेशन किया गया था। इसका रजिस्ट्रेशन 28 मई 2013 को किया गया था। आगे यही लिखा है, it is not for profit non government private limited company. It was incorporated on twenty, twenty May two thousand thirteen, यानी 28 मई 2013 को इसका इनकॉर्पोरेशन समामेलन हुआ था। ये एक नॉन गवर्नमेंट कंपनी है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है नहीं, इनफैक्ट थी इस समय, और ये लेकिन नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, यानी गैर लाभकारी, ये इसका उद्देश्य लाभ कमाना नहीं है। और ये सेक्शन 25 जो है, इसका रजिस्ट्रेशन जो, जो भी कंपनी या संस्था इस सेक्शन रजिस्ट्रेशन होता है वो नॉन फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन ही होती है, गैर लाभकारी। It was partially owned by central government 49% and rest by the private players 51%, which includes bank and financial institution. यानी कि 49% जब ये इसका समामेलन हुआ था 2013 में, तो 49% इसका शेयर होल्डिंग गवर्नमेंट के पास था और 51% प्राइवेट प्लेयर्स के पास था, यानी प्राइवेट हाथों में था, जिसमें आईसीआईसीआई बैंक थे, एचडीएफसी बैंक था, HDFC limited, LIC housing finance और national stock exchange strategic investment corporation limited, ये सब थे। 51% इनके पास शेयर होल्डिंग थी। लेकिन वर्तमान में ये 100% गवर्नमेंट कंपनी बन गई है। वही चीज़ आगे लिखा हुआ है, ये चीज़ है, it has been decided to make GSTN 100% government company in twenty seventh GST council meeting held, यहाँ थोड़ा सा स्पेस रह गया है, हेल्ड ऑन फोर्थ मई 2018। यानी GST council, इसके पहले में हमने बताया था GST council क्या होती है, उसकी हमेशा मीटिंग होती रहती है। तो उसकी मीटिंग हुई थी 4 मई को, वो 27वीं मीटिंग थी, उसमें डिसाइड किया गया कि इसे 100% गवर्नमेंट कंपनी बना दिया जाए। तो वर्तमान में ये 100% गवर्नमेंट कंपनी है। अब थोड़ा सा उसके कार्यों के बारे में लिख दिया है हमने। इट प्रोवाइड्स, हालांकि ये पूरा आप लिख देंगे तो पूरा डेफिनेशन हो जाएगा। It provides shared IT Infrastructure and services to both central and state government including tax payer and other stakeholder. यानी कि ये आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर यानी जो सूचना एवं प्रौद्योगिकी आधारभूत संरचनाएँ हैं वो सब चीज़ें प्रोवाइड करता है और इसके संबंध में सर्विसेज भी प्रोवाइड करता है किसको, सेंट्रल गवर्नमेंट को और स्टेट गवर्नमेंट को, और जो टैक्स पेयर है जो रजिस्ट्रेशन वगैरह कराते हैं इसके अंतर्गत उन सबको, और भी अदर स्टेक होल्डर है जो इसमें इंटरेस्टेड, जो इनका इंटरेस्ट होता है GST में, तो उसको में उसको उसको सर्विस प्रोवाइड करता है। The registration front end services returns and payment to all tax payer will be provided by GSTN। यानी कि फ्रंट एंड जो सामने स्क्रीन पे देता दिखता है आपको कंप्यूटर पे, लैपटॉप पे, आपके मोबाइल पे, जो वो सब सर्विसेज होती हैं सामने दिखती रहती हैं, वो सब सर्विसेज प्रोवाइड करता है GSTN। रिटर्न है, payment to all tax payer है जो GST का पेमेंट करते हैं, will provided by GSTN, ये सब करते हैं। संक्षिप्त रूप में कह सकते हैं it will be acting as an interface between government and the tax payers, यानी कि टैक्स पेयर और गवर्नमेंट के बीच का ये कड़ी है, मध्यस्थ के रूप में कार्य करता है। टैक्स कलेक्ट करता है टैक्स पेयर से और गवर्नमेंट को दे देता है। इस तरह से आप समझ सकते हैं। अब देखिए GSTN क्या है, इसको एक एग्जांपल से समझ लीजिए। ये वही चीज़ मैंने हिंदी में लिखा हुआ है यहाँ पे, इसको एग्जाम्पल से एक समझते हैं। जैसे आप लोग का गवर्नमेंट की वैकेंसी निकलती है, यूपी गवर्नमेंट का एग्जाम्पल ले रहे हैं, तो उत्तर प्रदेश सरकार का वैकेंसी निकलती है तो वेबसाइट के थ्रू ऑनलाइन फॉर्म भरा जाता है। तो ये ऑनलाइन फॉर्म जो भरते हैं, वो जो वेबसाइट होती है वो कौन बनाता है, NIC, national informatics centre. नीचे आपके वेबसाइट में लिखा होगा, आप जब ओपन करेंगे देखिएगा NIC लिखा रहता है, प्रिपेयर्ड बाय NIC, यानी नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर। ये एक संस्था है जो कि सारी वेबसाइट को, मैक्सिमम वेबसाइट को यूपी गवर्नमेंट के वो देखता है। तो उसमें क्या क्या फैसिलिटी वो देता है, आप फॉर्म भर सकते हैं, उसमें कोई वैकेंसी आती है तो फॉर्म भरने की फैसिलिटी है, कोई डेट एक्सटेंड होता है तो वो नोटिस डालते हैं उस पर, वो भी काम उनका होता है, जैसे GSTN करता है Goods and Service Tax के केस में। उसी तरह से कोई पेमेंट संबंधी दिक्कत आ रही है, पेमेंट करवाए, आप पेमेंट करेंगे, फीस जमा करेंगे तो वो पेमेंट रिसीव करेगा, गवर्नमेंट तक जमा कराता है। उसके बाद है अगर पेमेंट से संबंधित कोई दिक्कत आ रही है तो वो वही देखता है, आप कंप्लेन करेंगे तो उसको सुधारता है।
जैसे वर्तमान में T G T P G T की वैकेंसी आई है तो उसको कैंसिल कर दिए, तो कैंसिल वाली नोटिस भी वही वेबसाइट पे डाला हुआ है, उसी का काम है एन आई सी का, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर का। तो उसके साथ ही साथ उसमें जो अमेंडमेंट, वो जो कुछ सुधार किए हैं, कुछ उसमें नियमों में परिवर्तन किए हैं, तो वो सब वो ही करेगा, एन आई सी कर रहा है। तो उसी तरह से GSTN है, एन आई सी उन लोग को वैकेंसी वगैरह के लिए है और दूसरी दूसरी वेबसाइट भी बनाता है, बहुत सी वेबसाइट है। इसी तरह से GSTN कार्य करता है, एक कंपनी है, ये GST की वेबसाइट होती है G S T dot G O V dot in, उसकी सारी मेंटेनेंस, उसको बनाना, पेमेंट रिसीव करना, रिटर्न फाइल करना, आईटीसी करना, ये सारा का सारा देखभाल वो ये GSTN ही करती है। और ये GSTN न्यू दिल्ली में स्थापित है। इसका एड्रेस है fourth floor, tower B, Indira Gandhi international airport, New Delhi. यहाँ पे ये कंपनी है। चलिए इसको हिंदी में देख लेते हैं, इसके एग्जाम्पल थ्रू आप समझ लिए। Goods and service goods and services tax का सारा डाटा GSTN के पास रहता है। ये कंपनी है, सारा डाटा उसके पास रहता है, जो भी आप फीड करते हैं, रजिस्ट्रेशन किए, रिटर्न किए, दाखिल किए, आईटीसी लिए। Goods and services tax network को 28 मार्च 2013 को बनाया गया था, ये तो हम बताए हैं। एक नॉन प्रॉफिट गैर सरकारी कंपनी है, यह एक नॉन प्रॉफिट गैर सरकारी कंपनी है, यह छूट गया इसमें। इसमें आ, सरकार की हिस्सेदारी 49 और अन्य निजी संस्थाओं की 51% थी। और बता चुके हैं 4 मई 2018 को GST council की सैंतीसवीं मीटिंग में, इनफैक्ट सत्तासीवीं, ये थोड़ा सा गलत हो गया है, यहाँ पे सैंतीसवीं नहीं 27 है, ये गलत हो गया हमारा। ये निर्णय लिया गया कि ये 100% कंपनी बना दिया गया। Goods and service tax network जो टैक्स पेयर और दूसरे स्टेक होल्डर समेत केंद्र सरकार, राज्य सरकारों को आईटी साझा आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर उपलब्ध कराती है। सभी टैक्स पेयर को रजिस्ट्रेशन, रिटर्न और पेमेंट जैसी services goods and service tax network की तरफ से उपलब्ध कराती है। इसके अलावा यह बैंकिंग नेटवर्क के टैक्स पेमेंट के डिटेल का मिलान कराती है। ये फुल स्टॉप है, ये ग नहीं रहेगा, फुल स्टॉप है यहाँ पे कराती है। Goods and service tax network सरकारों को अलग अलग एमआईएस रिपोर्ट उपलब्ध कराती है, साथ ही टैक्स पेयर के प्रोफाइल का विश्लेषण करती है। ये मैंने हिंदी मीडियम वालों के लिए लिख दिया है कि ये हिंदी नोट्स अपना बना लें। फिर देखिए ये कौन कौन सी सेवाएं प्रदान करते हैं, हालांकि ये चीज़ बता चुके हैं अभी तक हम। ये the services of G S T S include processing and forwarding the returns of both central and state authority. इसके पहले यार हिंदी वाला मैंने जल्दी जल्दी पढ़ा दिया, क्यों जल्दी जल्दी बोला, क्योंकि इंग्लिश वाला भी एक्सप्लेन किए ही थे तो उसकी ज़रूरत नहीं थी। The best and the unique things about G S T N is that it is is a unified common return filing for all types of GST, IGST, CGST, SGST. This in turn has eliminated the need for filing multiple return. इसी को मैंने ट्रांसलेट कर दिया है तो आप लोग के लिए, हिंदी वालों के लिए। GSTN की सेवाओं में रिटर्न का प्रसंस्करण करके केंद्र और राज्य सरकार के कर अधिकारियों को अग्रेषित करना है। और GSTN के संबंध में सबसे अच्छी चीज़ ये है कि जी I G S T, U G S T और C G S T, S G S T सबके लिए एक सामान्य एवं एकीकृत रिटर्न फाइल करने की आवश्यकता है। यानी सबके लिए अलग अलग रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं होती, सबके लिए एक ही रिटर्न फाइल किया जाता है। हालांकि कुछ अगर एग्जाम में आता है सेवाएं या कार्य, तो सब कार्य अभी अभी इसके बारे में हम जानेंगे तो सब इसी में आता है, वही सब लिख सकते हैं आप लोग। ये है देखिए फंक्शंस ऑफ GSTN, GSTN के कार्य। तो GST Network, ये GSTN है, GST Network मैंने लिखा है, is basically the front end of the IT ecosystem for tax payer and thus forms a channel of communication for government and the business tax payer online. यानी कि GST Network आधारभूत रूप में एक फ्रंट एंड ऑफिस है, फ्रंट एंड सिस्टम है, IT infrastructure उपलब्ध कराता है। फ्रंट एंड मैंने अभी बताया है, सामने आपके जो दिखेगा, जो कंप्यूटर स्क्रीन पे दिखता है, सारी फैसिलिटी है, रिटर्न फाइल करना है और भी बहुत सी चीज़ें हैं, टैक्स पेमेंट करना है, तो ये ये इसका कार्य है। और ये एक कम्युनिकेशन के का काम करता है, संप्रेषण का, उसको हिंदी में बोलेंगे। गवर्नमेंट और टैक्स पेयर जो होते हैं उनके बीच एक कम्युनिकेशन का काम करता है। इसके माध्यम से, यानी उस वेबसाइट के माध्यम से ही, इस GSTN के माध्यम से ही टैक्स पेयर अपनी बातें गवर्नमेंट के पास पहुंचाता है, गवर्नमेंट अपनी बातें टैक्स पेयर के पास पहुंचाती है जो GST देते हैं। जैसे कोई डेट एक्सटेंड किया गया, GST में कई रिटर्न फाइल करने होते हैं, सब की अलग अलग डेट होती है, त्रिमासिक है, छमाही है और ईयरली है। तो सबकी अगर डेट एक्सटेंड की गई, जैसे अभी कोरोना टाइम पे डेट एक्सटेंड कई बार किया गया है, तो डेट एक्सटेंड करते हैं तो गवर्नमेंट कैसे बताएगी, तो इस GST की वेबसाइट पर ही GSTN के माध्यम से ये नोटिस डाल देते हैं कि हाँ इसकी डेट आगे बढ़ा दी गई है, आपको पेनाल्टी नहीं देनी पड़ेगी। ये सब चीज़ें इसी के कार्य हैं GSTN के। अब देखिए वन बाय वन दो चार छः कार्य हमने लिखे हैं, इसको देख लेते हैं। पहला है देखिए फैसिलिटेटिंग रजिस्ट्रेशन, यानी रजिस्ट्रेशन की सुविधा प्रदान करना। तो रजिस्ट्रेशन की सुविधा यानी कि कोई अगर टैक्स पेयर है, टैक्स पेयर या कोई बिजनेसमैन है, अगर रजिस्ट्रेशन कराना चाहता है GSTN में, GST में इनफैक्ट, तो वेबसाइट के माध्यम से GSTN ही उसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना कराता है। अब देखिए GST के अंतर्गत सब कुछ ऑनलाइन हो गया है, तो ऑनलाइन पोर्टल यानी वो जो वेबसाइट है उसमें फॉर्म भरेगा वो अपना पूरा डिटेल, और ये उसके प्रोफाइल को चेक करेगा पूरा, ये जो GSTN है, टैक्स पेयर और गवर्नमेंट के बीच में जो टैक्सेशन, गवर्नमेंट डायरेक्ट इंटर तो इंटरफेयर करती नहीं है, तो जो टैक्स अथॉरिटी होती है वही सब अपना काम देखते हैं। तो टैक्स अथॉरिटी जो होती है और जो टैक्स पेयर होते हैं, जो बिजनेसमैन है, रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन कराने गए हैं, तो उनके बीच में एक इंटरफेस का काम करता है, एक मध्यस्थ का काम करता है। और जो वो फाइल जो भी इंफॉर्मेशन देते हैं उसके आधार पे वो G S T N, G S T I N, G S T N इसको बोलेंगे, तो goods and service tax identification number, तो वो अलॉट करता है। और फिर जो भी इंफॉर्मेशन वो देते हैं तो वो टैक्स अथॉरिटी को जो फॉर्म भरते समय, रजिस्ट्रेशन कराते समय, तो वो टैक्स अथॉरिटी तक ही वो पहुंचा देते हैं वेरीफाई करने के बाद। ये GSTN का कार्य है, रजिस्ट्रेशन की सुविधा प्रदान करना, इसके अंतर्गत ये सब एक्सप्लेन किया है मैंने। नेक्स्ट है matching of tax payment detail with banks, यानी बैंक के साथ भुगतानों का मिलान करना। देखिए जो टैक्स पेमेंट करते हैं तो बैंक जो भी पेमेंट करते हैं, जो टैक्स पेयर हैं, तो गवर्नमेंट के पास जाता है, तो बैंक के पास जाता है। इनफैक्ट बैंक उनका जो गवर्नमेंट का अकाउंट है उसमें, तो उससे मैचिंग की सुविधा भी यही प्रदान करते हैं कि हाँ इसने पेमेंट किया है तो बैंक के पास पहुंचा है कि नहीं, ये सब चीज़ें हैं। एक और होता है इनवाइस मैचिंग का, आ, मैंने आगे लिखा है या नहीं, आ, इसमें छूट गया है हमसे। एक इनवाइस मैचिंग भी होती है, तो उसमें इनवाइस मैचिंग क्या होता है, GST उसमें टैली कराता है परचेज इनवाइस को सेल इनवाइस के साथ। यहाँ एक और मैचिंग ऑफ इनवाइस एक हेडिंग आप लोग बना लीजिएगा, यानी कि बीजकों का मिलान करना। तो उसमें जो परचेज इनवाइस होता है और सेल इनवाइस होता है उसको टैली कराते हैं, और कहीं जो मिसमैच होता है, कुछ प्रॉब्लम होती है तो उसको ठीक करते हैं, और ताकि जो टैक्स पेयर है उनको सही बेनिफिट मिल सके आईटीसी का, इनपुट टैक्स क्रेडिट का। आईटीसी के बारे में भी आगे बताएंगे वीडियोज़ में, आगे के वीडियोज़ में। तो वो सही, अगर अगर कोई बिजनेसमैन है, परचेज किया, उस पर वो पेमेंट करेगा टैक्स, तो उस पर आईटीसी लेता है, लेकिन उसने आगे उसको सेल नहीं किया तो आउटपुट टैक्स आपका बना नहीं, तो इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलता नहीं है। इसीलिए ये मिलान की बात हो रही है कि इनवाइस मैचिंग कराएंगे तभी वो आईटीसी मिलेगा। अगर वो आउटपुट टैक्स का पेमेंट करेगा तभी आईटीसी मिलता है। अगर वो सेल नहीं किया, जैसे हम और आप परचेज करते हैं, कंज्यूमर की बात हो रही है, तो अगर हम जाके दुकानदार से परचेज करते हैं तो हमने तो टैक्स दिया वहाँ पे, लेकिन हमें आईटीसी नहीं मिलता क्योंकि हम उसको सेल नहीं कर रहे हैं आगे, तो आउटपुट टैक्स हम तो दे नहीं रहे हैं, तो हम रिसीव कर नहीं रहे हैं, गवर्नमेंट को पेमेंट किया नहीं, तो आईटीसी इसलिए हमें नहीं मिलता। ये इनवाइस की मैचिंग कराने से ही होता है। नेक्स्ट है टैक्स पेयर प्रोफाइल एनालिसिस, यानी करदाता के प्रोफाइल का विश्लेषण करना। अब देखिए प्रोफाइल जो होता है मतलब जो फॉर्म वगैरह भरते हैं जो रजिस्टर कोई होना चाहता है, कोई टैक्स पेयर है, कोई बिजनेसमैन है, तो अपना फॉर्म भरता है पूरा डिटेल, तो उसको वेरीफाई करने का, एनालिसिस करने का, उसका विश्लेषण करने का कार्य GSTN का ही है। पहले वो पूरा डिटेल देखता है कि सही है कि नहीं, उसके बाद सेंट्रल को और स्टेट गवर्नमेंट को, अथॉरिटी को जो होती है, जो टैक्स अथॉरिटी होती है, उनके पास अप्रूवल के लिए भेज देता है कि हाँ ये ऐसे ऐसे है, रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं आप देख लीजिए। अब अपने लेवल पे वेरीफाई करता है, फिर उसके बाद G S T N, G S T I N, G S T N allot कर देता है। फिर है अगला calculation and settlement of I G S T. देखिए आई GST की गणना और निस्तारण करना, जो integrated goods and service tax है उसका कैलकुलेशन करता है, इसी का काम है, और उसको सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट ने कितना कितना बांटा जाए निश्चित है, तो ये बांटने का कार्य भी GSTN का ही है। फिर अगला है function integrating banking network with tax payment detail, यानी कर भुगतान ब्यौरों के साथ बैंकिंग नेटवर्क का एकीकरण करना। अब जैसे कोई टैक्स पेमेंट करने जाता है, ठीक है, तो कैश पेमेंट करेगा तो बैंक के पास पहुंचना चाहिए, तो उसका लिंक वहाँ प्रोवाइड होना चाहिए। तो लिंक प्रोवाइड करने के लिए बैंक से एग्रीमेंट कराना पड़ता है, बैंक वो अपनी अप्रूवल देगा तभी होगा ना। जैसे हम लोग फॉर्म भरते हैं, पेमेंट करते हैं, तो वही चीज़ है यहाँ पे इंटीग्रेटिंग बैंकिंग नेटवर्क, तो उनको इंटीग्रेट करना, एक दूसरे से लिंक कर देना, ताकि हम ये जो टैक्स पेयर पेमेंट करे GST का तो वो बैंक में चला जाए, ये GSTN का ही कार्य है। मैनेजिंग, नेक्स्ट है managing computation engine of input tax credit, यानी आगत कर जमा हेतु गणना तंत्र की का प्रबंध करना। जी हाँ, ये जो अभी इनवाइस मैचिंग का मैंने बताया था दूसरे नंबर पे जो छूट गया था, उसमें यही हो रहा था कि परचेज इनवाइस का सेल इनवाइस से चेक कर देंगे, मैचिंग कराएंगे और उसके बाद आईटीसी प्रोवाइड करते हैं। तो ये सब सारा सिस्टम आईटीसी से संबंधित ये GSTN ही देखता है। नेक्स्ट है submitting the MIS report to government, यानी सरकार को एमआईएस रिपोर्ट भेजना। अब एमआईएस रिपोर्ट क्या होता है? एमआईएस का फुल फॉर्म है मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम, यानी GST से संबंधित जितने भी कार्य हो रहे हैं वेबसाइट पे, सारे कार्य वेबसाइट पे ही होते हैं, तो उससे संबंधित रिपोर्ट जनरेट करते हैं, तो उसको एमआईएस रिपोर्ट बोलते हैं। तो ये गवर्नमेंट को देते हैं, ये GSTN का कार्य है गवर्नमेंट तक पहुंचाना। ये किस लिए होता है? डिसीजन मेकिंग के लिए, किसी चीज़ को डिसीजन मेकिंग, जैसे कोरोना काल में, अभी कोरोना टाइम में आपका टैक्स कलेक्शन बहुत कम हुआ, ये गवर्नमेंट को इतनी जल्दी कैसे पता चल जाता है? ऑल ओवर इंडिया का है, तो ये GSTN ही बताता है कि टैक्स कलेक्शन नहीं हुआ, कितना हुआ, और कोई कंप्लायंस हो रहा है कि नहीं, जो नियम कायदे बनाए हैं उसका अनुपालन कर रहे हैं कि नहीं, और कौन सही से टैक्स जमा कर रहा है, कौन सा नहीं जमा कर रहा है, कितनी पेनाल्टी लगी है, ये सब कुछ उस पर और कितना टर्नओवर हुआ है। अभी कुछ दिन पहले GST जो गवर्नमेंट ने बताया कि अच्छा हमारा GST का कलेक्शन अच्छा होने लगा है, अच्छा खासा टर्नओवर करने लगे हैं, सेल परचेज हो गई है, मार्केट में डिमांड हो गई। ये कैसे पता चला? ये G M I S report से ही पता चला। ये टर्नओवर कितना हो रहा है लोगों का, यानी सेल, तो ये सब एम I S report से ही पता चल जाता है। तो ये ये एम I S report ही बताता है कि utilization I T C I T C का यूटिलाइजेशन कितना किया गया है मैक्सिमम ऑल ओवर इंडिया। ये बहुत बड़ी चीज़ है, M I S report generate करते हैं, इससे सारी चीज़ें फंक्शनैलिटी जो है GST की, कितना कलेक्शन हुआ, कितना आईटीसी दिए, ये सब कुछ पता चल जाता है गवर्नमेंट को। ये एमआईएस रिपोर्ट सबमिट करना सरकार को, ये GSTN का ही कार्य है। नेक्स्ट है आपका forwarding the returns to central and state government authority, यानी रिटर्न को केंद्र और सरकार, सरकारों के अधिकारियों को भेजना। जो रिटर्न फाइल करते हैं ना, वो क्वार्टरली मैंने बताया, क्वार्टरली रिटर्न होता है टर्नओवर बेसिस पे। आगे के वीडियो में ये सब चीज़ें पता चलेंगी आप लोग को। टर्नओवर के बेसिस पे क्वार्टरली है, यानी त्रिमाही, तिमाही है, हाफ ईयरली है, ईयरली है, रिटर्न, रिटर्न फाइल करते रहते हैं कितना कितना टैक्स हमने जमा कराया है। आईटीसी वगैरह भी इसी आधार पे मिल जाती है। तो ये सब अधिकारियों को भेजने का कार्य, कौन अपना रिटर्न फाइल किया है, कौन नहीं फाइल किया टाइम से, तो इसके खिलाफ एक्शन लिया जाता है ना, तो कैसे लेगा अधिकारी कोई, तो उसके वो GSTN इस संबंध में रिपोर्ट भेजता रहता है अधिकारियों को। इसलिए इसको देखो डायग्राम फॉर्म में हमने बनाया है, समझने में आसानी हो, वही चीज़ है। रजिस्ट्रेशन की सुविधा प्रदान करना, ये हमने बता दिया। रिटर्न दाखिल करना, ये कार्य है GSTN का। फिर ये है अकाउंट, ये है केंद्र और राज्य सरकारों के बीच कोष हस्तांतरण का लेखा जोखा रखना, जो आईजीएसटी के बारे में अभी बताए थे हम, आ, ये चीज़ था, ये वाला calculation and settlement of GST। तो इसी ये चीज़ है, राज्य और केंद्र सरकारों के बीच, केंद्र और राज्य सरकारों के बीच कोष का हस्तांतरण का लेखा जोखा रखना, ये इंग्लिश और हिंदी दोनों में लिखा है ताकि सबको दिक्कत ना हो किसी को भी। फिर अधिकृत बैंक के साथ भुगतानों का मिलान करना, भुगतान भाई पेमेंट कर रहा है तो बैंक के पास पहुंचा है कि नहीं, कहीं बीच में ही तो नहीं रह गया, ये सब चीज़ें हैं। आईटीसी के दावों, वापसी और मिलान के लिए सुविधा प्रदान करना, आईटीसी संबंधित रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देना, ये एमआईएस जो अभी लंबा चौड़ा लेक्चर मैंने दे दिया एमआईएस का, ये चीज़ है। आई होप आप सबको अच्छा लगा होगा, GSTN के कार्य समझ में आ गए होंगे। आप आपको को समझ में आया या नहीं, अब नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। अगर कोई प्रॉब्लम है किसी पॉइंट पे तो वो भी आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ लिया कीजिए। थैंक यू ऑल, लास्ट तक आपने वीडियो को देखा उसके लिए।